मुंबई से आई वे गुरकपूर जनपत के दो और लोगों में कुरोना पासिटिव रिपोर्ट सामने आई है ये दोनों मरीज भी बेली पार थाना छेट के कटिया गाउं के रहने वाले हैं ये दोनों मरीज टीबी अस्पताल में पहले से ही कुरेंटाइन थे मंगलवार की देर शाम इनकी रिपोर्ट पासिटिव आई है दोनों मरीज बेली पार के कटिया गाउं के रहने वाले हैं इससे पहले भी बेली पार के एक युवक में कुरोना पासिटिव का लच्छड सामने आ चुका है वा युवक मुंबई से लोटा था उसकी उम्र लगभग 3 साल है पहला पासिटिव आया युवक बेली पार थाना च्छेट के भरवलिया गाउं का रहने वाला है जबकि इस बार जो दोनों सामने आये हैं ये युवक कटिया गाउं के निवासी हैं अब गोरकपूर जनपद में कुरोना पासिटिव मरीदों की संख्या 4 से बढ़कर 6 हो गई है पहले सामने आ चुके भरवल गाउं में 5 माई को 3 लोगों के साथ मुंबई से एंबुलेंस से गोरकपूर लाया गया था उसके साथ आये लोगों की रिपोर्ट निगेटिव आई थी आपको बता दें कि फिल हाल अभी दो और कुरोना के नए पासिटिव केस बेलीपार थानाचेत में आ चुके हैं जिसको लेकर पुलिस परशासन पूरी तरह से एलर्ट हो चुका है साथी विशेश सावधानियां बरत्ते हिवे लोगों को आगा किया जा रहा है जिससे की कुरोना वैश्विक महामारी से निप्टा जा सके